दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। यदि आप bpsc mains की तैयारी कर रहे हैं तो ये लेक्चर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। bpsc mains में किसी आंसर को कैसे लिखें, किस तरह से हम अपने आंसर को प्रेजेंट करें, इसी पर्सपेक्टिव पे हम लोग चर्चा करेंगे और एक मॉडल आंसर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, उसके साथ हम लोग इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। यदि आप 67 bpsc mains देने वाले हैं या 68 bpsc mains देने वाले हैं या किसी अदर पीसीएस का mains भी देने वाले हैं तो भी ये लेक्चर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये जो आंसर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, ये जो क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ, इसे जो लिखा है बेसिकली जिस अभ्यर्थी ने लिखा उसका हैंडराइटिंग दिखने से बहुत अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन इनका चयन सिक्सटी फिफ्थ BPSC में आरडीओ पद पे ऑलरेडी हो चुका है। नाम नहीं बताऊंगा मैं, लेकिन पैंसठवीं BPSC में आरडीओ पद पे चयनित है। तो इस बात से एक बात का एहसास तो ज़रूर होता है कि आपका आंसर राइटिंग जो है, कंटेंट आपका इंपॉर्टेंट है, हैंडराइटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, लेकिन हैंडराइटिंग ऐसा ज़रूर होना चाहिए जिससे सामने वाले को पढ़ पाए, एग्जामिनर आपके क्वेश्चन को या आपके आंसर को पढ़ पाए, इतना अच्छा आपका हैंडराइटिंग होना चाहिए। लेकिन उससे अधिक इंपॉर्टेंट होता है कंटेंट, जो आप लिख रहे हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसका हैंडराइटिंग अच्छा नहीं है लेकिन इसका कंटेंट बहुत अच्छा है। क्वेश्चन है कि भूमंडलीय तापन जिसे ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं और जलवायु परिवर्तन जिसे climate change कहते हैं से क्या तात्पर्य है, इसके लिए कौन-कौन से कारक उत्तरदायी हैं, इनसे निपटने के लिए अब तक क्या प्रयास किए गए हैं, आप इस संबंध में और क्या सुझाव देंगे। क्वेश्चन जब आप पढ़ते हैं तो उस प्रयास कीजिए कि उस क्वेश्चन को विभिन्न पर्सपेक्टिव में या विभिन्न भाग में उस क्वेश्चन को आप लोग तोड़ पाएँ। इस क्वेश्चन का पहला भाग जो है ये है कि भूमंडलीय तापन और जलवायु परिवर्तन से क्या तात्पर्य है, एक भाग तो ये हो गया। दूसरा उस क्वेश्चन का भाग है कि इसके कौन-कौन से कारक हैं, यानी जलवायु परिवर्तन और climate change जो है, climate change और भूमंडलीय तापन, इसका क्या-क्या कारक हैं, कौन-कौन से इसके कारक हैं, क्यों ये बढ़ रहा है। तीसरा इसका आ, पार्ट है कि इससे निपटने के लिए अब तक क्या-क्या प्रयास किए हैं, सरकार ने इससे निपटने के लिए क्या-क्या प्रयास किए हैं। और चौथा इसका क्वेश्चन का पार्ट है कि इस संबंध में क्या-क्या सुझाव देंगे। तो इस क्वेश्चन को चार पार्ट में अगर आप लिखिएगा तभी आपका आंसर कंप्लीट होगा। अगर ये चारों पार्ट को आपने टच नहीं किया तो आपका आंसर कंप्लीट नहीं होगा। तो क्वेश्चन जैसे आए आपके सामने में, प्रयास कीजिए कि उस क्वेश्चन को विभिन्न भाग में तोड़ने का, और एक बार आपके लिए तोड़ देते हैं उस क्वेश्चन को तो उसके बाद आपके लिए आंसर देना आसान होता है। तो देखिए, इन्होंने इंट्रोडक्शन में जो शुरुआत किया है वो शुरुआत किया है गांधी जी का एक फेमस कोटेशन है, और ये कोटेशन की चर्चा भी मैंने आपके साथ किया है कई बार कि यह धरती मनुष्य की आवश्यकता के लिए पूर्ति कर सकता है परंतु लालच का नहीं है। ये महात्मा गांधी जी का एक फेमस कोटेशन है और इसी कोटेशन से इन्होंने अपने इंट्रोडक्शन की शुरुआत किया। वर्तमान में भारत सहित संपूर्ण विश्व में औद्योगिकरण, नगरीकरण आदि में तीव्र वृद्धि हुई है, जिससे C F C, C O two तथा सी एच फोर गैसों का उत्पादन बढ़ा है, जिससे भूमंडलीय तापन तथा जलवायु परिवर्तन जैसी समस्या का उदय हुआ। तो इंट्रोडक्शन में बेसिक इंट्रोडक्शन इन्होंने लिखा है, लेकिन इंट्रोडक्शन में चूंकि गांधी जी को उन्होंने कोट कर दिया है इसलिए इसका इंट्रोडक्शन और बेहतर हो गया। ये जो इंट्रोडक्शन इन्होंने लिखा है ये बेसिक चीज़ है, आप कोई भी लिख सकता है इसको, लेकिन चूंकि इन्होंने गांधी जी के कोटेशन को यहाँ पे कोट कर दिया है इसलिए इसका इंट्रोडक्शन काफ़ी सुंदर हो गया, अट्रैक्टिव हो गया। अब देखिए क्वेश्चन के जो पहला पार्ट, पहला पार्ट के क्वेश्चन का था, पहला पार्ट ये था कि भूमंडलीय तापन और जलवायु परिवर्तन से क्या तात्पर्य है, इसी को फर्स्ट पार्ट में इन्होंने डील किया। पिछले 50 वर्ष में कोयला तथा पेट्रोलियम जैसी परंपरागत ऊर्जा संसाधनों में वृद्धि हुई है तथा 100 वर्षों के अंतराल में CO2 में 25% की वृद्धि दर्ज की गई है। इसके साथ ही पृथ्वी के औसत तापमान 0.5 डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि दर्ज हुई है, जिससे संपूर्ण वातावरण गर्म हो रहा है, जिसे भूमंडलीय तापन, तापन के नाम से भी जाना जाता है, यानी ग्लोबल वार्मिंग के नाम से भी जाना जाता है। अब यहाँ पे ये जो डाटा इन्होंने कोट किया, अगर मान लीजिए इस डाटा को अगर किसी समिति या मैं बोलूँगा यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की रिपोर्ट के अनुसार या यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट के अनुसार अगर यहाँ पे कोट करते तो और अच्छा होता है, लेकिन फिर भी इन्होंने अच्छा लिखा है। लेकिन इसी को अगर आप यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट के अनुसार कोट करते तो आपको और मार्क्स मिल सकता था या और बेहतर होता। अब देखिए पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि होने के कारण औसत मौसम में भी परिवर्तन हो रहा है, जिससे असमय वर्षा, असमय ऋतु इत्यादि परिवर्तन हो रहे हैं। इस मौसम में परिवर्तन से को जलवायु परिवर्तन के नाम से जाना जाता है। यानी इन्होंने ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है उसको भी लिखा और साथ ही साथ climate change क्या होता है उसको भी लिखा। तो क्वेश्चन का पहला भाग जो था कि ग्लोबल वार्मिंग और climate change से क्या तात्पर्य है, इन्होंने दो पैराग्राफ में उसको लिख दिया है। तो एक सकारात्मक इसको कह सकते हैं शुरुआत, इसी तरह से आपको भी लिखना चाहिए। अब क्वेश्चन का जो नेक्स्ट पार्ट है कि इसका कारक क्या है, ग्लोबल वार्मिंग और climate change का कारक क्या है, ये क्वेश्चन का नेक्स्ट पार्ट था, इससे आपको डील करना था। तो कारक में इन्होंने कारक को दो भाग में बांटा, एक कारक प्राकृतिक कारक बांटा है और दूसरा मानवीय कारक बांटा। तो प्राकृतिक कारक क्या है, ग्लोबल वार्मिंग का या climate change का प्राकृतिक कारक क्या है? तो जलवायु, सॉरी ज्वालामुखी का जो उद्गार होता है उससे आप देखेंगे जब ज्वालामुखी का उद्गार होता है उससे सल्फर डाइऑक्साइड बाहर निकलता है, कार्बन मोनोऑक्साइड बाहर निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है, जलवाष्प बाहर निकलता है, धूलकण बाहर निकलते हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं हमारे ग्लोबल वार्मिंग को इम्पैक्ट करता है, बढ़ाता है। जलधाराएं, महासागरीय जलधाराएं हैं, वो कई बार इसका कारण है। इसके बाद आ, जंगलों में लगने वाली आग, जंगल में जो आग लगता है वो प्राकृतिक कारण से भी लगता है और मानवीय कारक से भी लगता है। तो इन्होंने प्राकृतिक कारण को एक जगह डील किया है और दूसरी जगह मानवीय कारक को डील किया है कि मानवीय कारक के कारण किस तरह से climate change हो रहा है। जैसे हरित गृह प्रभाव जो हो रहा है वो बेसिकली मानवीय कारक से बढ़ रहा है। औद्योगिक संयंत्र जो है जिसमें जो लग रहा है, पटाखे का जलना जो लग रहा है, ये सब मानवीय कारक है जिससे ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, climate change हो रहा है। और साथ ही साथ इन्होंने ग्रीन हाउस गैस प्रभाव जो है उसको यहाँ पे थोड़ा सा एक जगह डील कर दिया है चित्र दे करके। अब देखिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। इन्होंने यहाँ पे कारक को थोड़ा बहुत डील किया, कुछ पॉइंट को यहाँ पे डील किया, यहाँ पे पॉइंट वाइज लिख दिया है कारक को और यहाँ पे कुछ पॉइंट में उस कारक को डील किया। अब देखिए प्रभाव यहाँ पे लिखा है कि ग्लोबल वार्मिंग और climate change का क्या प्रभाव है। यद्यपि ये क्वेश्चन में नहीं पूछा गया था, अगर मान लीजिए कोई पार्ट ऐसा हो जो क्वेश्चन में नहीं पूछा गया तो उसको सीमित शब्दों में आप लिख सकते हैं, बहुत अधिक शब्दों में नहीं लिखना आपको, सीमित शब्दों में लिखना है, एक पैराग्राफ वगैरह में लिख सकते हैं या कुछ पंक्ति में लिख सकते हैं। तो प्रभाव को इन्होंने बताया है कि global warming and climate change का क्या प्रभाव है। जैव विविधता पर नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। उदाहरण स्वरूप 2050 तक 50% जैव विविधता नष्ट होने का खतरा। अगर ये एक समिति का रिपोर्ट है या एक I think एक रिपोर्ट आया था इस तरह का, मैं रिपोर्ट का नाम भूल रहा हूँ, तो अगर इस तरह का उदाहरण देखकर लिख रहे हैं आप तो भले ही इस तरह की चीज़ों को आप कोट कर सकते हैं, लेकिन उस रिपोर्ट को अगर आप कोट कीजिएगा तो आपको मार्क्स अधिक मिलेगा। इससे खाद्य सुरक्षा पे भी गंभीर प्रभाव पड़ रहा है, ये भी हम लोग देख रहे हैं। और खाद्य सुरक्षा पे जो गंभीर प्रभाव पड़ रहा है, यहाँ पे देखिए इन्होंने एक अच्छा इसको डील किया। Indira Gandhi Institute of Development Research के अनुसार भारत में सकल घरेलू उत्पाद में कितना 9% की गिरावट हुई है climate change और ग्लोबल वार्मिंग के कारण। तो चूंकि इन्होंने Indira Gandhi Institute of Development Research को कोट किया है तो इसलिए ये ऑथेंटिक हुआ, ऑथेंटिक सोर्स कर सकते हैं, ऑथेंटिक डाटा हुआ। तो इस तरह से किसी डाटा को आप लोग कोट कर सकते हैं, किसी समिति को कोट कर सकते हैं, किसी रिसर्च संस्था को आप लोग कोट कर सकते हैं, नीति आयोग को कोट कर सकते हैं, तो आपके आंसर अधिक ऑथेंटिकेट होगा। अब देखिए बाढ़ सुखाव की समस्या उत, आ, समस्या जो है उत्पन्न होने से कृषि क्षेत्र में नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है और बिहार में ढाई लाख हेक्टेयर भूमि जल जमाव से ग्रसित होता है। अब ये जो डाटा है बिहार में ढाई लाख हेक्टेयर भूमि जल जमाव से ग्रसित है, ये डाटा जल संसाधन मंत्री के द्वारा बताया गया था। और ना सिर्फ ये बताया गया था बल्कि बिहार के जल शासन जल संसाधन मंत्री ने ये भी बताया था कि विधानसभा में जो क्वेश्चन आते हैं उसमें 70 से 80% क्वेश्चन बिहार में जल समस्या को लेकर के आता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन की मांग भले ही बिहार से संबंधित नहीं है, जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग को लेकर के क्वेश्चन की मांग कहीं से बिहार से संबंधित नहीं है, लेकिन चूंकि आप BPSC का एग्जाम दे रहे हैं तो आपको बिहार पर्सपेक्टिव से भी कुछ चीज़ों को आपको लिखना चाहिए। आप लिखेंगे आपको अधिक मार्क्स देगा। एग्जामिनर ये एक्सपेक्ट करता है कि ग्लोबल वार्मिंग का इम्पैक्ट क्या विश्व में हो रहा है, क्या भारत में हो रहा है, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, और साथ ही साथ उसका इम्पैक्ट क्या बिहार में हो रहा है उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। कुछ पॉइंट आपको बिहार से भी निश्चित तौर पे ऐड करना चाहिए। तो यहाँ पे इन्होंने कुछ, जैसे ओजोन परत में जो छिद्र हो रहा है, लगातार ओजोन परत की छिद्र बढ़ रहा था, इधर इधर घट रहा है, लेकिन ओजोन परत की छिद्र होना भी ग्लोबल वार्मिंग का ही एक इम्पैक्ट है। तो ये सब पॉइंट इन्होंने लिखा। यद्यपि प्रभाव कम लिख सकते थे, प्रभाव बहुत अधिक लिखने की आवश्यकता नहीं थी क्योंकि प्रभाव पे क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। अच्छा, क्वेश्चन का अगला भाग भाग है कि इसके लिए क्या प्रयास किया गया, ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए या climate change को रोकने के लिए क्या प्रयास किया गया। अब देखिए इन्होंने दो प्रयास लिखा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रयास, राष्ट्रीय स्तर पर प्रयास। आपको तीन प्रयास लिखने हैं। इस तरह का क्वेश्चन जब भी आएगा आपको तीन प्रयास लिखने हैं, एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, एक राष्ट्रीय स्तर पे और एक बिहार के स्तर पे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो पहले इन्होंने लिखा उसकी मैं चर्चा कर देता हूँ। 1972 में स्टॉकहोम कन्वेंशन जो हुआ था, स्टॉकहोम सम्मेलन जो हुआ था, जिसके बाद प्रतिवर्ष 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस का आयोजन किया जाता है। तो यूनाइटेड नेशन के द्वारा climate change को लेकर के पहला समिट हुआ था 1972 में स्टॉकहोम कन्वेंशन के नाम से। एक सेपरेट वीडियो भी मैंने उस पर बनाया था। 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था जो ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए था, बेसिकली ओजोन को रोकने के लिए था 1987 का मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। 1992 में रियो पृथ्वी सम्मेलन भी हुआ था, यूनाइटेड नेशन का ही सम्मेलन है। 1997 में क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 2015 में पेरिस सम्मेलन हुआ है और 2021 में कॉप 26 हुआ था, जो ग्लासगो समिट जिसे हम लोग कहते हैं, जो ब्रिटेन में हुआ था। तो ये सब पॉइंट को आपको ऐड करने की आवश्यकता थी। अब देखिए राष्ट्रीय स्तर पे भी इन्होंने कुछ प्रयास को लिखे हैं, जैसे पुराने वाहनों के परिचालन पे ग्रीन टैक्स लगाना। इसके अलावा स्क्रैप पॉलिसी, बिहार सरकार सॉरी भारत सरकार ने स्क्रैप पॉलिसी लाई थी कि पुराने 15 वर्ष पुराने जो वाहन है, कमर्शियल वाहन है, और 20 वर्ष से अधिक पुराने जो निजी वाहन है उसको स्क्रैप करना, यानी उसको मार्केट से प्रचलित प्रचलन को हटा देना, उसको हटा देना। स्क्रैप मतलब होता है उसको मार्केट से बाहर कर देना, यानी वो गाड़ी अब नहीं चलेगी, उसको आपको स्क्रैप करवाना पड़ेगा। इसी तरह से कंपा फंड का आयोजन किया गया, जिसके तहत पेड़ पौधे की कटाई पे मुआवजा का प्रावधान है। कैंपा फंड आप लोग पढ़े ही होंगे, निश्चित तौर पे पढ़े होंगे। फेम योजना के माध्यम से जो गाड़ी आप लोग लेते हैं, जो ईवी लेते हैं, ईवी में आपको कई सारा छूट मिलता है फेम योजना के तहत। इसके साथ ही साथ 2015 में फ्रांस की मदद से अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का भारत ने इसका शुरुआत किया है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस के इंडिया में शुरुआत हुई है, जिसका हेडक्वार्टर आपको गुड़गांव में है। वन नीति 1972 आया था, पर्यावरण संरक्षण नीति 1986 आया है। तो ये सब, इसके अलावा कई सारा योजना हैं, जैसे उज्ज्वला योजना, उजाला योजना, ये सब भी कहीं ना कहीं ग्लोबल वार्मिंग को कम करने का प्रयास करता है। इसके अलावा कई सारा जो वाहन, नई वाहन है, नई वाहन में आप देखेंगे नए मानक की गाड़ी का प्रयोग हो रहा है, या सोलर स्ट्रीट लाइट को बढ़ावा दिया जा रहा है, सोलर एनर्जी को बढ़ावा दिया जा रहा है, इलेक्ट्रिक व्हीकल को बढ़ावा दिया जा रहा है। राष्ट्रीय सौर नीति के तहत 2022 तक 175 गीगावाट ऊर्जा का उत्पादन करना था। तो ये सब यहाँ पे शो किया गया है। और उसी के तहत ये जो हमारा पेरिस समझौता के तहत जो हमने टारगेट लिया था कि 175 गीगावाट 2022 तक उत्पादन करेंगे, उसको भी यहाँ पे एक ग्राफ में इन्होंने शो कर दिया। तो ये सब पॉइंट आपको लिखने की आवश्यकता है। और इसी के साथ नीचे आपको बिहार के प्रयास भी लिखना की आवश्यकता थी कि ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए या climate change को रोकने के लिए बिहार सरकार ने क्या प्रयास किया। जैसे बिहार सरकार ने आप देखेंगे कि हरियाली परियोजना जो बिहार सरकार लेकर आई है उसका एक प्रभाव उसका आप देख सकते हैं। बिहार में भी सोलर एनर्जी को लेकर के लगातार काम हो रहा है, सरकार लगातार फंड कर रही है सोलर एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए। बिहार सरकार में भी देखेंगे स्ट्रीट स्ट्रीट सोलर स्ट्रीट परियोजना बिहार में भी शुरू किया गया है। या कई सारा बिहार सरकार, अगर आप बिहार के बजट इकोनॉमिक सर्वे को भी पढ़िएगा तो कई सारा पॉइंट आपको मिल जाएगा, जो सात निश्चय योजना में भी कुछ पॉइंट आपको मिल जाएगा जो बिहार सरकार ने ग्लोबल वार्मिंग या climate change को रोकने के लिए बिहार सरकार प्रयास कर रही है। तो बिहार सरकार के प्रयास को भी यहाँ पे लिखना था। और क्वेश्चन का अंतिम पॉइंट था कि आप इसको कम करने के लिए, यानी आप पे ये जिम्मेदारी दी जाए कि आपको ग्लोबल वार्मिंग को कम करना है, आपको climate change को रोकना है, तो इसके लिए आप क्या प्रयास करेंगे। यहाँ पे इन्होंने कुछ सुझाव दिया है, जैसे पेड़ पौधे की कटाई पे रोक लगाया जाए, वृक्षारोपण को अधिक बढ़ावा देना, पेड़ पौधे की कटाई को रोक लगाना, ये सब काम था। औद्योगिक कारखानों के चिमनियों के मानक को निर्धारित करना कि किसी औद्योगिक कारखाना में कितना धुआं निकलना चाहिए, इसका एक मानक तय हो, मानक को पे काम होना चाहिए। नवीकरणीय ऊर्जा पे अधिक बल दिया जाना चाहिए, पुराने कार्य का है इसके परिचालन को बंद किया जाना चाहिए। इस तरह से कुछ आप अपने लेवल से सुझाव दे सकते हैं। और सुझाव के बाद अंतोगत्वा आता है निष्कर्ष, क्योंकि जब आपके एग्जामिनर आपके क्वेश्चन को पढ़ता है तो निष्कर्ष पर पढ़ के ही मार्क्स आपको देता है, इसलिए आपका निष्कर्ष ऑथेंटिक होना चाहिए, निष्कर्ष बेहतर होना चाहिए। और इन्होंने लिखा है कि निष्कर्षतः जलवायु परिवर्तन व भूमंडलीय तापन संपूर्ण विश्व के लिए एक खतरा उभर के सामने आया है। आदि समय यानी समय रहते हुए इस पर नियंत्रण नहीं किया गया है तो संपूर्ण मानव जाति का विनाश हो सकता है। यदि समय रहते हुए इस पर नियंत्रण नहीं किया गया तो संपूर्ण मानव जाति का विनाश हो सकता है, ये मैं भी लगातार बोलता हूँ।
कि अगर ग्लोबल वार्मिंग को रोका नहीं गया तो पूरे विश्व को, विश्व का नाश हो जाएगा। और कई सारे रिपोर्ट ऐसा आया। अगर आईपीसीसी की रिपोर्ट आप देखेंगे तो आईपीसीसी की रिपोर्ट में ही ऐसा कहा गया है कि आने वाले 30 वर्ष के बाद जो है एवरेज टेम्परेचर पृथ्वी का 2 डिग्री क्रॉस कर जाएगा। और जैसे ही टेम्परेचर 2 डिग्री क्रॉस करेगा, विश्व का कई सारा जो आइस है, विश्व के कई सारा जो बर्फ है वो डूब जाएगा। अटलांटिका बहुत हद तक पिघल जाएगा, अटलांटिक पिघल जाएगा, हिमालय के कई सारा बर्फ पिघल जाएंगे। और वो पिघलेगा क्या होगा, वो पिघलेगा तो समुद्र का टेम्परेचर ऊंचा होगा, समुद्र का टेम्परेचर बढ़ेगा और समुद्र का जो जल स्तर है वो भी बढ़ेगा। और जैसे ही समुद्र का जल स्तर बढ़ेगा, विश्व का कई सारा द्वीप डूब जाएगा। भारत का जो है लक्षद्वीप आप देख रहे हैं, अंडमान निकोबार द्वीप समूह देख रहे हैं, केरला बहुत हद तक, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये सब डूब जाएगा। तो इसलिए आवश्यकता है कि जलवायु परिवर्तन को समय रहते हुए कंट्रोल करना, और एक अच्छा कंक्लूजन इन्होंने दिया। तो इसी तरह से क्वेश्चन को जब आपके पास क्वेश्चन आता है उसको फॉर्म कीजिए, फॉर्मेट बनाइए, और फॉर्मेट बनाइए कि क्या-क्या लिखना है। पहला आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, उसके बाद जो बॉडी पार्ट में क्वेश्चन की जो मांग है उसको लिखना है, और लास्ट में आपको कंक्लूजन लिखना है। यही बेसिक फॉर्मेट होता है। इसी फॉर्मेट पे क्वेश्चन आप लिखने का प्रयास कीजिए और जैसे जैसे आप लिखते जाएंगे आपका आंसर इनरिच होते जाएगा। मैं कुछ और लोगों का, जो कुछ और लोग सफल हुए हैं उसके क्वेश्चन जो उन्होंने लिखा है उसका भी मेरे पास पीडीएफ है, तो उसका मैं यहाँ पे एनालिसिस कर दूंगा। लेकिन जब तक आप खुद से नहीं लिखेंगे तब तक कॉन्फिडेंस आपको नहीं आएगा। डेली लिखना शुरू कीजिए। आप कम ही लिखिए, लेकिन कम ही लिखिए मतलब एक क्वेश्चन में अगर मान लीजिए आप तीन ही पेज लिख पा रहे हैं अभी, तो लिखिए, कोई इशू नहीं है, लेकिन लिखिए डेली पाँच से छः क्वेश्चन लिखिए। डेली पाँच से छः क्वेश्चन अगर आप लिखेंगे तो आप में धीरे धीरे कॉन्फिडेंस आएगा और धीरे धीरे आंसर राइटिंग आपका इनरिच होगा। मैं एक पॉइंट लगातार बोलता हूं कि आंसर राइटिंग जो है एक आर्ट है, और एक आर्ट एक दिन में इंप्रूव नहीं होता, आर्ट लगातार इंप्रूव होता। तो आर्ट पे लगातार मेहनत करने की आवश्यकता। चलिए, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर अन्य मॉडल आंसर मैं आपके सामने में लेकर आऊँगा। Thank you so much.